सुराज इंडिया के संयोजक योगेंद्र यादब पर माहारास्टा की अकोला में हमला हो गया कठित तोर पर ये हमला आरक्षन के उबर्गी करण का समर्थन करने के कारण हुआ आरोब बंचित भौझण अगारी के कारे करताओ पर लगा है योगेंदर यादम महारास्टा के अकोला में भारत जोड़ो अभियान के तहट समिधान की रक्षा और हमारा बोट विसैपर संबेलन कर रहे थे इस दोरान वहां मौझूद कुछ लोगों ने उनका विरोध करना सुरू कर दिया और नौबत धक्का मुक्की तक आ पहुँची मीडिया का हवाला देते हुए योगेंदर यादम ने बंचित भोजन अगाडी पर इस हमले के आरोप लगाए है योगेंदर यादम ने कहा कि यह हमला बाबा साहब की समिधान पर हमला है महराष्ट्र विधानसवा चुनाव के बीच आज यहाँ अकोला में जो हुआ उसे हर लोक तांत्रिक बेप्ति को चिंता करनी चाहिए भारत जोड़ो अभियान की तरफ से तीन देवसीये विदर्व का हम सब लोगों का दौरा चल रहा है मेरे साथ उलका महाजन जी है भारत जोड़ो अभियान की महराष्ट की सन्योजब और भाई सन्जे मंगला गोपांद जो की भारत जोड़ो अभियान की राष्ट्रिय सचिव है महराष्ट के सहसा योजब भी है हम सभी साथी अलग लग शेहरों में जाके संभिधान पे खत्रे के बारे में संभिलन कर रहे है आज अकोला में महराष्ट डेमोकरिटिक फोरूं के साथ मिलके ऐसा ही एक संभिलन आयोज़ित किया लोक तंत्र को खत्रा और हमारा वोट इस विशेपर पुर्काताई बोली संजय भाई बोले बहुत शांदार सभा थी इतनी बड़े संख्या में महिलाएं वहाँ पे आई थी और जैसे ही मेरा बोलने के लिए नाम लिया गया एक व्यक्ति दोड़ के आया उसने पहले माइक पकड़ा उसके पीछे दस लोग आए उसके पीछे पचास साथ लोग और आए चिलाना और बार बार उंगली उठा के बढ़ा आक्रामक तरीके से चड़ रहे थे हमारे उपर हम बस बैठे रहे एक बार बार मैंने कहा बोलने दीजिए मैं आपके सब सवालों का जबाब दोगा लेकिन जाहिर रही ये उनकी कोई नियत नहीं थी केवल और केवल हुरदंग मचाना हमला करना आठ दस मिनित तक हमारे साथियों ने घेरा बना के उनको रोके रखा लेकिन एक स्थिती आई जब लग रहा था कि पूरे पचास साथ लोग हमारे उपर आके गिरेंगे और पीछे कोई जगया नहीं थी हमारे पास उस वक्त पुलिस ने हमसे आकरह किया कि हम वहाँ से निकलें पुलिस हमारे को बाहर निकाल के लेके आई हुरदंगियों ने हमारा पुलिस की गाड़ी तक पीछा किया कुरसियां तोड़ी, मेज तोड़ा, सब कुछ वहाँ पे किया मैं पिछले 25 वर्ष में महराष्ट में न जाने कितनी बार आया हूँ न जाने कब कब कहा कहा व्याख्यान दिये हैं ऐसा कभी एक बार भी नहीं हुआ ये महराष्ट के लिए दुखत बात है ये संविधान की रक्षा करने वालों के लिए लोग तंत्र में विश्वास करने वालों के लिए दुखत बात है हमारा एक ही संदेशा था कि हमारा अपना कोई कैंडिरेट नहीं है बाबा साहिब का संविधान हमारा कैंडिरेट है इस संदेश को लेके आने वालों के साथ ऐसा बरताव होना ये लोग तंत्र में विश्वास करने वाले सब लोगों के लिए चिंता की बात है मुझे विश्वास है कि इसकी शिनाक्त की जाएगी ये काम किनों ने किया किस इशारे पे किया कौन लोग थे जो डरे हुए थे कि हम अपनी बात न रखें हाला कि इस मामले पर अभी तक बंचित बहुजन अगाडी की ओर से कोई सपस्टी करन नहीं आया है लेकिन योगेंद्र यादब के समर्था कह रहे हैं कि बंचित बहुजन अगाडी के लोगों ने ही हमला किया है योगेंदर यादब ने आरक्षन में बरगी करण का प्रवल समर्थन किया था एक अकस 2024 को जैसे ही सुप्रीम कोट का फैसला आया योगेंदर यादब ने बड़े बड़े लेक लिख कर ये बताने की कोशिस की कि कैसे आरक्षन में बटवारे से फायदा होगा बताया जा रहा है कि हमला बर उनके इस समर्थन से नाराज थे दरासल पिछले दिनों जब सुप्रीम कोट ने आरक्षन के बरगी करण का फैसला दिया तबी से ही योगेंदर यादब इस मुद्दे का स्वागत करते हुए लगातार लिख रहे थे सोसल मीडिया पर उनका विरोध भी हो रहा था लेकिन अब ये विरोध हाता पाई तका पहुंचा है योगेंदर यादब के स्टैंड को लेकर लोगों में अलग-अलग प्रतिक्रिया देखने को मिल रही थी जब दलित भौजन समाज ने बरगी करण के खिलाब भारत बंद का एलान किया तब भी योगेंदर यादब ने इसका समर्थन नहीं किया इसी बात का जिकर करते हुए लंडन के रोयल हॉलोवे यूनिवस्टी के असिस्टेंट प्रोफेसर टॉक्टर अरविंद कुमार ने ट्विटर पर लिखा इस लोगसब चुनाब में आप लोगों ने सोर मचाया कि समिधान खत्रे में है दलितों ने उसको अपने आरक्षन पर खत्रा मानकर कॉंग्रेस को वोट दे दिया फिर जब उनको लगा कि उनके आरक्षन पर बास्तब में खत्रा आ चुका है और उसके लिए उन्होंने 21 अगस्त को भारत बन बुलाया तो आप लोग गायब हो गए योगेंदर यादब से सवाल तो पूचा ही जाएगा लेकिन उन पर हुए हमले को जायज नहीं थहराया जा सकता लोगतंदर में हिंसा के लिए कोई स्थान नहीं है इस मामले पर जैसे योगेंदर यादब ने उपबरगी करण के समर्थन में लिखा वैसे ही आप उनके विरोध में आर्टिकल लिख सकते हैं आप उनके साथ सार्थक भहस कर सकते हैं इसलिए इस तरह के हमलों से बचना चाहिए इस बारे में आपकी क्या राया है कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो को सेर करें और दान्यूस बीक को सब्सक्राइब करना ना भूलें जैभीम साथ योगर आपको दान्यूस बीक का काम पसंद है और आप चाहते हैं कि हम यूँ ही अमबिट करवादी पत्रकारिता करते रहें तो हमारी आर्थिक मदद जरूर करें आप अपनी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे इस QR को स्कैन करें और न्यूस बीक फाउंडेशन के खाते में अपनी दान की राशी भेजें QR कोड के अलावा आप UPI की जर्ये भी मदद कर सकते हैं आप हमारी UPI ID इसके अलावा आप हमारे अकाउंट में भी मदद भेज सकते हैं खाते का नाम है न्यूस बीक फाउंडेशन अकाउंट नंबर है 0-2-3-5-8-7-0-0-0-0-0-6-4-0 आए-फसी कोड है येस-बी-0-0-0-2-3-5 बैंक का नाम येस-बैंक है और ब्रांच है नहरू पैलेस दिली आप डोनेशन के एवेज में इंकम टेक्स में भी छूट पा सकते हैं डोनेशन के रसीद पाने के लिए ट्रांजेक्शन का स्क्रीन शोट हमें बेजें टाइप करें डोनेशन स्पेस अप का नाम और हमें 8595794224 पर वाट्सेप करें